नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत करते हैं हम आपका दोस्तों अपने चैनल में। ठीक है, हम लोग बात करने वाले हैं आज किसके बारे में, smtp के बारे में। किसके बारे में? smtp यानी Simple Mail Transfer Protocol के बारे में बात करने वाले हैं। किसके बारे में बात करने वाले हैं? Simple Mail Transfer Protocol के बारे में बात करने वाले हैं दोस्तों। ठीक है, आप लोग इस वीडियो को आखिरी तक देखिएगा, मजा आने वाला है। मैं बात कर रहा हूं ratnakar upadhyay और आप देख रहे हैं क्या, uniqueonlineguru चैनल। तो मित्रों कुछ हम लोग अच्छा सीखते हैं। हम लोग बात करने वाले हैं smtp के बारे में, Simple Mail Transfer Protocol के बारे में बात करने वाले हैं। सिर्फ देखिए हमारा एकदम सीधा सा वर्ड आ रहा है ट्रांसफर, ट्रांसफर प्रोटोकॉल मींस क्या हुआ, ट्रांसफर करना। देखिए एक वर्ड में ही क्लियर हो जाता है, काफी चीजें कुछ वर्ड से ही क्लियर हो जाती हैं। हमारे किसी में डिफिनीशन की बात कर ले या फिर किसी चीज की बात करें तो काफी चीजें किससे क्लियर होती हैं, वर्ड से ही क्लियर हो जाती हैं। ये हमारा जो प्रपोज्ड हुआ था 1982 में, यानी कि 1982 में ही हमारा ये प्रपोज्ड हुआ। फिर उसके बाद की बात है तो ये standards protocol that use to sending the emails effectively and reliably over the internet. हमारा एकदम ध्यान से बात समझिए, यह पहली बार कब हुआ था, 1982 में हमारा शुरुआत किया गया था। यह एक मानक प्रोटोकॉल है। क्या है? यह एक हमारा मानक प्रोटोकॉल है जिसका उपयोग इंटरनेट में कुशलतापूर्वक मैसेज को, ईमेल को सेंड करने के लिए उपयोग किया जाता है। किसके लिए उपयोग किया जाता है? सेंड करने के लिए उपयोग किया जाता है। अगर हम इसमें एक बात कर लें तो की पॉइंट्स कुछ देख लेते हैं हम लोग। किसमें? smtp की बात कर रहे हैं तो इसमें हम लोग की पॉइंट कुछ देखते हैं। smtp is application level protocol, इसको हम लोग क्या कहते हैं? एप्लीकेशन लेवल प्रोटोकॉल भी कहते हैं। ध्यान से हमारी बात समझ लीजिए, इसको हम लोग क्या कहते हैं? इसको हम लोग क्या कहते हैं? एप्लीकेशन लेवल प्रोटोकॉल कहते हैं। smtp is a connection of हाँ ओरिएंटेड प्रोटोकॉल। क्या है? कनेक्शन ऑफ ओरिएंटेड प्रोटोकॉल भी कहते हैं। smtp जो टेक्स्ट बेस्ड प्रोटोकॉल, इसको हम लोग टेक्स्ट बेस्ड प्रोटोकॉल भी कहते हैं। क्या कहते हैं? टेक्स्ट बेस्ड प्रोटोकॉल तो कहते हैं। तो ये हमारा दोस्तों है smtp। बात समझ में आई? ये हमारा मेल प्रोटोकॉल के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत आता है? मेल प्रोटोकॉल के अंदर आता है smtp, जिसको हम लोग क्या कहते हैं? Simple Mail Transfer Protocol कहते हैं। अगर हम मेल प्रोटोकॉल की बात कर लें तो उसमें हम लोग सेंड भी कर सकते हैं, रिसीव भी कर सकते हैं। लेकिन इसकी बात करें तो हम लोग कुशलतापूर्वक अपने इंटरनेट के द्वारा किसी भी ईमेल मैसेज को सेंड करते हैं, जो प्रोटोकॉल इसमें यूज होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? smtp बात करते हैं। क्लियर हो गया? चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताऊं कि अगर आप लोगों को कोई सुझाव देना है तो आप लोग एक बार कमेंट जरूर करेंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे और घंटा बजाना तो बिल्कुल नहीं। ठीक है, आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आए तो बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।